खतरे में है नेतन्याहू की पॉलिटिकल करियर और उसके लिए वो 80 लाख लोगों को मौत के घाट उतार देने के लिए तैयार है। वहीं अरब देशों ने एक एक इंच ज़मीन की मांग कर दी है, वापसी करने की मांग कर दी है। नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWaz. जिस तरीके से इजराइल फिलिस्तीन का युद्ध चल रहा है, लगातार चल रहा है, सवा महीने हो चुके हैं इस युद्ध को। बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा था कि हम एक दिन में युद्ध को जीत लेंगे, पूरे हमास को एक दिन में खत्म कर देंगे। आज तक वो लड़ाई ही लड़ रहे हैं, इस हद तक कि उनकी ही जनता उनके खिलाफ उतर गई है। और बेंजामिन बेंजामिन नेतन्याहू इस हद तक बौखलाए हुए हैं कि अपनी ही जनता को कैद कर रहे हैं, अपनी ही जनता को बंधक बना रहे हैं। बता दें कि इजराइल में विरोध हुआ और 2000 से ज्यादा जनता को, जो 2000 से ज्यादा लोगों को बेंजामिन नेतन्याहू ने, उनकी फोर्स ने उन्हें बंधक बना लिया है, उन्हें कैद कर लिया है। ये लोग वो हैं जो फिलिस्तीन और इजराइल के वॉर को खत्म करना चाहते हैं, शांति चाहते हैं, इसलिए ये प्रदर्शन कर रहे थे। लेकिन नेतन्याहू की बौखलाहट नजर आ रही है इससे, क्योंकि उन्हें लगता है कि वह आने वाले समय में चुनाव में उन्हें अपनी हार दिख रही है। जिस तरीके से वो हमास के साथ हार रहे हैं, वैसे ही आने वाले समय में वो चुनाव भी हार रहे हैं। और आने वाले समय में ऐसा लगता है कि वो एक कोने में जाकर हिटलर की तरह अपने आप को मार लेने का काम करेंगे, क्योंकि युद्ध तो हार ही रहे हैं। आने वाले समय में उन्होंने चुनाव जीतने के लिए युद्ध करवाया, लेकिन युद्ध भी हार रहे हैं। और जिस तरीके से हमास की रणनीति है, हमास जिस तरीके से जमीन से रॉकेट दाग रहा है और जिसकी कीमत 100 डॉलर भी नहीं है, ज्यादा से ज्यादा रॉकेट की कीमत जो है वो 200-300 के डॉलर वाले रॉकेट दाग रहा है, उस रॉकेट को, उस रॉकेट से बचाव के लिए हमास की जो तर, के तरफ से जो एक तिनका आ रहा है उससे बचाव के लिए इजराइल की सैनिक, इजराइल जो है वो लाखों लाख डॉलर के मिसाइल खर्च कर रहा है। और आने वाले समय में ये कंगाल कर सकता है, भिखारी बना सकता है इजराइल को। और हमास ये रणनीति समझ रहा है और ये वो आर्थिक तौर पर कमजोर कर रहा है इजराइल को। वहीं दूसरी तरफ एक बता दें कि जिस सुरंग की बात लगातार इजराइल कर रहा है कि सुरंग से चल रहे हैं हमास के जो आतंकवादी, जिन्हें वो आतंकवादी मानते हैं, लेकिन वही सुरंग में हम आपको बता दें कि वो सुरंग कम से कम 500 किलोमीटर लंबा है। उस सुरंग में बड़ी बड़ी संख्या में रॉकेट, मिसाइल और हथियार जो है, हथियारों से लैस वो सुरंग भरा पड़ा है। खाने पीने की सामान जो है वहां पर भरी हुई है और इसी से पूरा हमास, हमास के जो संगठन है वो पूरे आत्मविश्वास से कह रहे हैं कि हम महीनों तक ये लड़ाई लड़ सकते हैं। वहीं इजराइल जो है, जिसका दोस्त AMERICA, जिसके दम पर वो आगे बढ़ रहा था, लड़ रहा था, अब AMERICA ने हाथ छोड़ दिया है। हाथ छोड़ने को मजबूर हो गया है क्योंकि अरब देशों ने दबाव बनाया है AMERICA पर, AMERICA का लॉस हो जाता, इसलिए AMERICA अपना फायदा देखते हुए इजराइल के, इजराइल से अपना कदम पीछे ले रहा है। हथियारों की जो सप्लाई जो AMERICA कर रहा था लगातार, और इजराइल जो है आगे बढ़ रहा था, पीछे से AMERICA का समर्थन था, अब जो है AMERICA पीछे हटने को मजबूर हो गया है क्योंकि उसके बिजनेस का लॉस करने का, उसके मार्केटिंग को खत्म कर देने का संकल्प ले लिया था अरब देशों ने, और यही अपना नुकसान देखते हुए AMERICA पीछे हट रहा है और लगातार कह रहा है कि हम क्या करें, बेंजामिन नेतन्याहू बौखलाया हुआ है, वो किसी की सुन नहीं रहा है। ये रिपोर्ट देखने को मिल रही है। वहीं आपको बता दें नुकसान का तो हमास ने 160 ठिकाने चुन चुन कर इजराइल के 160 ठिकाने ऐसे हैं जिनको बर्बाद कर दिया है। कई सैकड़ों सैकड़ों जो है टैंकों को बर्बाद कर दिया है, नस्तो नाबूद कर दिया गया है। ये हमास की तरफ से जो अटैक है वो बता रहे हैं। और इजराइल की समस्या, उसके ऊपर संकटों का बादल इस तरीके से घिर गया है कि 11 शहरों को खाली करा दिया गया है। इजराइल ने अपने 11 शहरों को खाली करा दिया है क्योंकि वो चौतरफा घिर चुका है, चारों तरफ से इजराइल घिर चुका है। अरब देशों ने मांग कर दी है कि इजराइल ने जितनी भी जमीनें कैद कब्जे में लिया है 1948 में बंटवारे के बाद जितनी भी संख्या में जितनी भी जमीनों को कब्जे में लिया है इजराइल, वो सबको वापस करना पड़ेगा और ये इसके लिए एकजुट हो चुके हैं 145 देश। सोचिए 145 ऐसे देश हैं जो फिलिस्तीन के समर्थन में है और मात्र सात देश बचे थे जो इजराइल के समर्थन में थे। उसमें से इकलौता AMERICA बड़ा देश था जो हथियारों का सप्लाई कर रहा था, लेकिन अब वो AMERICA भी पीछे जाने को मजबूर है। और वहीं भारत ने भी जब पहली वोटिंग हुई थी तो वॉकआउट कर गया था, लेकिन अब भारत ने फिलिस्तीन के समर्थन में खुलेआम समर्थन कर दिया है। और आपको बता दें कि जो विशेषज्ञ हैं, समझने वाले हैं, विदेश नीति को जो समझते हैं, वो इस कदम को आ, अच्छा कदम बता रहे हैं, तारीफ हो रही है इस कदम की, क्योंकि विदेश नीति के तहत जो है भारत को बड़ा नुकसान हो जाता अगर वो इसराइल के साथ थोड़े और समय तक अगर बना रहता तो भारत को एक बहुत बड़ा नुकसान झेलने को मिल सकता था। क्योंकि जिस तरीके से आ, हमारा भारत का निर्यात होता है अरब देशों में, भारत निर्यात करता है और यहाँ से उसको बहुत बड़ा मुनाफा मिलता है। और भारत के इस कदम को लेकर तमाम जो विशेषज्ञ हैं, जो जानकार हैं, वो बता रहे हैं कि भारत ने सही समय पर सही फैसला किया है, सही कदम उठाया है, वरना भारत को एक बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ता और CHINA को फायदा हो जाता इस कदम से। वो पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। बेंजामिन नेतन्याहू का जो बौखलाहट है अपने पॉलिटिकल करियर को खतरे में देखते हुए, वो जिस तरीके से युद्ध करवा दिया और युद्ध भी अब हारने लगे हैं, तो इस पूरे बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा।